नमस्ते सबी को तो आज इस वीडियो में हम जानेंगे Reservation and Weightage System in रजिवगंदी यूनिवर्सिती तो रजिवगंदी यूनिवर्सिती जो अरुनाचल प्रदेश का एक लोता सेंटर यूनिवर्सिती है जहाँ पे हर कोई परना चाहेगा और परना पसंद करेगा और उसमें कैसे कैसे Reservation and Weightage System जो कैसे कैसे रहता है वो सब चीज आज हम इस वीडियो में completely जानेंगे तो last year क्या हुआ था कि उसमें रजिवगंदी यूनिवर्सिती में entrance conduct नहीं किया गया था तो वहाँ पे merit basis देखा गया था तो वहाँ पे क्या हुआ था कि कुछ-कुछ students को percentage जादा होने का बावजुद भी उसे admission नहीं मिला था और कुछ students को percentage कम होने का बाद भी उसे admission मिल गया था तो यहाँ पे इतना सारा questions जो सवाल जो उठता है कि उसका percentage कम है मुझसे लेकिन मैं नहीं मिला वो क्यूं मिल गया और यह सब सारे सवाल को जवाब देने के लिए मैं इस वीदियो को सोच है कि इस वीदियो में अच्छा से explain कर दू ताकि किसी को confusion ना हो तो इस वीदियो को आपको अच्छा सुनना है और अच्छा से समझ नहीं तब जाके आपको Reservation Invited System को समझ में आएगा तो रजिवगंदी उनिवर्सिती में आप जितना भी यूजी प्रोग्रामी है और पीजी प्रोग्रामी है देर सारे प्रोग्रामी है बहाँ से तना पीजी प्रोग्रामी है बहाँ हे 60% सीट्स जो है की रिजर्व रहता है से कैंडिडेट के लिए उसके बद नाइन पर सन सीट्स जो OPC के लिए रिजर्व रहता है लेकिन OBC wall के भी non creamy layer वाला OBC होना परेगा तब वो उसका अंदर पर आएगा उस reservation category के अंदर पर आएगा उसके बद 3% reserve रहता है ऐसी category के लिए उसके बद और एक 3% reserve रहता है जो ex-servicemen का बच्चा होंगे तो उन लोगों के लिए भी ये 3% reservation रहेगा उसके बद 5% reservation रहेगा differently available candidates के लिए उसके बद कुल मिला के 20% बचता है तो उस 20% को क्या करता है वो open seats में रखा जाता है उस 20% को तो उस 20% पर कोई भी आ सकता है ऐसे बच नहीं कि ये स्थी वाला लोग भी नहीं आ सकता है ऐसे बच नहीं है open में कोई भी आ सकता है in case अगर आप स्थी के निदेत है लेकिन आपने entrance पर सबसे highest mark carry किया है तो आप open seats से होके भी आप admission ले सकता है राजिब गंदी university में तो ये हो गया जितना reservation seats का reservation हो गया उसके बद पिर से एक होता है जैसे कि राजिब गंदी university जो एक अरुनाचल प्रदेस का center university लोता center university है तो उसमें क्या है कि राजिब गंदी university को देर सारे colleges जो appellated है और उनाचल पर जितना colleges से उनमें से कुछ appellated है कुछ appellated नहीं है तो जितना college appellated वाला है उससे कोई student यहाँ पे admission करने के लिए form fill करता है तो उसको क्या benefit मिलेगा बोलने से उसको 10 person weightage मिलेगा मान लो कि मैंने dn college से graduation किया है और dn college जो राजिब गंदी university से appellated है तो मुझे क्या मिलेगा 10 person का weightage मिलेगा उसके बद यह हो गया राजिब गंदी university से appellated वाला का बात उसके बद और एक बात हो गया जैसे कि मान लो कि आप अरुनाचल प्रदेश का local है यानि कि आरुनाचल प्रदेश का आप ST है या उससे हम APST कहते है अगर आप APST है और आप आरुनाचल प्रदेश का किसी भी college जो राजिब गंदी university से appellated नहीं है या पिर आप आरुनाचल का बाहर किसी भी college में graduation किया है लेकिन आपका वो college जो है कि UGC से recognize होना परेगा ऐसे इंसान को पिर से क्या benefit मिलेगा बोलने से 5% weightage का benefit मिलेगा मान लो कि मैं मैंने सिलोंग से graduation किया है और जिस college से मैंने graduation किया है वो जो UGC से recognize है तो मुझे क्या मिलेगा 5% weightage additional weightage जो मुझे यहाँ पे मिलेगा तो यह हो गया उसके बद तब तक आसा करूँगा सब समझ रहा होगा उसके बद पिर क्या होता है कि और एक one additional seats रहता है हर प्रोग्रामी पे एक सिप DCA, BPED, PhD यह तीनों को चोरके हर प्रोग्रामी पे एक कोटा रहता है sports quota रहता है तो उस sports quota में पिर से category wise है वहाँ पे तीन category है एक 10% weightage वाला और एक 5% weightage वाला और एक 3% weightage वाला अगर आपने international level पे country को represent किया है तो आपको 3% weightage मिलेगा अगर आप state को represent किया है national level पे तो आपको 5% weightage मिलेगा अगर आपने inter university का कुछ यह राजिवगंदी university का recognize वाला sports कुछ भी program पे अगर आपने पर्टिसिपेट किया है तो आपको 3% weightage मिलेगा यह हो गया वह sports को तावला बद उसके बद और एक additional seats रहता है reserve except dca and phd उसको चोरके जो राजिवगंदी university का regular employed है उसका कोई बच्चा जो राजिवगंदी university में admission करना चाहेगा तो उन्हें भी 10% का कुछ benefit मिलेगा 10% का weightage जो उन्हें मिलेगा उसके बद वह श्रीप नहीं है अगर कोई होता है economically weaker section उससे हम EWS यानि की economically weaker section कोई होता है उन्हें भी 10% का weightage मिला जाएगा तो यह हो गया जितना मैंने बताना था बता चुका है उसके बद फिर से NSS और NSS volunteer और NCC credits वगेरा है उसके उपर मैंने complete video मैंने बना के रखा हुआ है तो उसका video का link में description box में दे दूँगा अगर आपने उसको नहीं देखा है तो उसको भी जाके check out कर लिजे उससे देख लिजे उसके अबर यहाँ पर जो मैं बता रहा हूँ यह स्क्रीन पर जो आप देख रहे है एक PDF है यह कहा कहे बोलने से यह जो राजबगंदी यूनिवर्सिति का admission bulletin है उस PDF से मैंने यह आप लोगों को explain कर रहा है कर रहा है तो इस PDF को अगर आप परेगा वोलन से आप मेरा टेलीग्राम चैनल पर चेक कर सकते हो वहाँ पर मैंने पहले और इसको शेयर कर चुका है उसको आप डाउनलोड करके वहाँ पर लिजे अगर आपने अभी तक मेरा टेलीग्रम चैनल को जोईन नहीं किया है तो कर कर लिजे और पी एच्डी का भी दो पेपर एंट्रोपोलोजी उसके बाद ट्रावल इस्तादिस का पी एच्डी का भी इंट्रेंस टेस्ट का कुशन पेपर वहाँ पे डल रखा है आप मेरा टेलीग्रम चैनल जोईन कर लिजे लिंक डिस्क्रिप्शिन बॉक्स पे के बहाँ पे मेरा चैनल का नाम को सर्च कर सकते हो तो सर्च करने से आपको मिल जाएगा तो आप बहाँ पे जोईन या सब्सक्राइब करके रखिए तो वो सब बिल्कुल फिरी है ऐसे बाद नहीं कि आपको पे करना पड़ेगा उसके बाद और एक चीज है 75 परसंट लोग मेरा वीडियो लगातार देखता है लेकिन वो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब कर लिजे सब्सक्राइब करने से आपका कुछ जाने वला नहीं है ऐसे बिल्कुल नहीं है सब्सक्राइब बिल्कुल फिरी है प्लीज कर दिजे उसके बद या confusion दूर करेगा ऐसे कुछ चीज है तो आप मुझे इंस्टाग्रम पे मैसेज कर सकते हो या Facebook पे मैसेज कर सकते हो दोनुपे मैं active रहता हूँ लेकिन मेरा मैसेज reply का time लग सकता है लेकिन आप बहाँ पे मुझे मैसेज कर सकते हो उसके बद दोस्तों आप मेरा वीडियो को प्लीज लाइक कर दीजए जितना अडमी देखता है उतना लाइक भी नहीं मिलता है लाइक से मुझे क्या मिलता है कि मेरा वीडियो का impression good impression बढ़ता है और बिना like का bad impression बढ़ता है तो like जरूर दे दीजिए उसके बद कमेंट करने के लिए कुछ नहीं यह तो तो दोस्तों मैं आशा करूंगा कि यह वीडियो आप लोगों के लिए helpful रहा होगा और रहेगा उसके बाद यह आपको समझ में आया होगा और in case इसके regarding कुछ पूचेएगा बोलने से आप मुझे instagram पे message कर सकते हो या facebook page पे message कर सकते हो और मैं आपको नहीं बोल रहा है कि आप मुझे instagram पे follow करो follow कर सकते हो अगर आप चाहो तो follow कर सकते हो अगर follow नहीं करना चाहे तो भी follow मत करो लेकिन अपना confusion दूर करने के लिए मुझे instagram या facebook page पे message कर सकते हो लेकिन मेरे चनल को सब्सक्राइब करना ना भूले आपका कुछ नहीं जाने वाला बिलकुल फिरी है तो दोस्तो हम पिर मिलेंगे और एक नए वीदियो और एक नए तोपे के साथ तो आज के लिए इतना ही तो पिर मिलेंगे टे क्यार सी यू